साहित्य जगत राश्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिशत के केंद्रीय शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्थु थे कक्षा बारा के लिए विश्वनात्र पाठी दोरा लिखित एच्छिक हिंदी की पाठ्य पुष्थक हिंदी साहित्य का इतिहास सामानने परिचे में संकलित पाठों पर आधारित शंकला साहित्य जगत इस शंकला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनिक काल के अंतरगत स्वातंत्रियोत्तर युग में कविता यों तो हिंदी कविता की प्राय सभी पुरूव परवर्क्तियां स्वातंत्रियोत्तर काल में भी परिलक्षित होती हैं किन्तु नई कावे प्रवर्क्ति के रूप में सबसे अधिक चर्चा नई कविता की हुई 1951 एसवी में दूसरा सब्तक और 1969 एसवी में तीसरा सब्तक प्रकाशित हुआ संपादक अग्ये ही थे तार सब्तक यानि पहला सब्तक उननी सो तैंतालिस एसवी में प्रकाशित हुआ था जिसका प्रमुख स्वर प्रकतशील कावे का था दूसरे और तीसरे सब्तक में स्थिती भिन्न हो गई दूसरे सब्तक के कवी हरी नरायन व्यास, भवानी प्रसाद मिश्र, शम्षेर बहादूर सिंग, नरेश महता, शंकुत माथूर, रगवीर सहाय और धर्मवीर भारती थे तीसरा सब्तक के कवी थे प्रयाग नरायन त्रिपाठी, कुमर नरायन, केर्ती चौधरी, केदारनाथ सिंग, मदन वात्स्यायन, विजय देव नरायन साही और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना इसी बीच मासिक पत्रिका प्रतीक का प्रकाशन प्रारंब हुआ, इसके संपादक अग्ये थे फिर निकश, नई कविता, आदी सहित्तिक पत्रिकाएं लगातार निकली ये सामाजिक प्रतिबधता से कविता को दूर ले जाना चाहती थी उनकी मुख्य चिंता ये थी कि कविता के छेत्र में राजनीती को प्रवेश नहीं मिलना चाहिए प्रयोगवाद प्रगतिशील काव्यधारा के समानांतर प्रवाहित होने वाली काव्य प्रवरिक्ति है इसमें कविता की निजिता की सुरक्षा का आग्र है प्रयोग वाद में मोह भंग और उससे उत्पन्न व्यंग्य विद्रूपता की मनह इस्थिती प्रमूख है स्वाधीनिता के उपरांत व्यवस्था से असंतोश और दितीय विश्वयुद्ध में नरसंगहार के कारण मानवीय प्रयतनों पर से विश्वास उढ़ गया देशकाल की असीमता के बोध ने मनुष्य को नगणे बना दिया इससे शिक्षित यूवा कवियों के मन में एक प्रकार के मोह भंग की इस्थिती पैदा हुई ये अग्ये और प्रभाकर माच्वे की कविताओं में दिखलाई पढ़ने लगता है इसी मनह इस्थिती में अग्ये चांदनी को वंचना कहते हैं और प्रभाकर माच्वे लिखते हैं विज्जा काया के दो पद्य सुनकर चित हुआ गदगद गदगद होना गदगद होने का मजा उड़ाना हुआ ये प्रवरिक्ती प्रपद्यवाद में और आगे बढ़ी जिसमें मन को बिलकुल खुला छोड़कर कविता हुई तथा अनंगळ और अपर्चित शब्दों का प्रयोग भी बहुत हुआ नई कविता प्रयोग वाद में प्रयोग पर बल है यह स्मरण रखना चाहिए कि कालांतर में मुप्ति बोध जैसे प्रगति शील कवि ने भी स्वयम को नई कविता का कवि घोशित किया नई कविता के कवियों में लक्ष्मी कांत वर्मा, जगदीश गुप्त, धर्मवीर भारती, विजयदेव नारायन साही, विपिन अगरवाल एवं श्री राम वर्मा प्रमुख हैं द्वित्य विश्वयुद के उपरांत यूरोप में अस्तित्ववाद की लहर तेजी से फैली, सार्त्र और कामू इसके नए विचारक बनी, अनिश्चय, चयन की पीडा, मानव इतिहास की व्यर्थता, मृत्यू का संत्रास इसके प्रमुख सूत्र हैं इससे हिंदी के विचारक और कवी भी प्रभावित हुए, अजनबिपन की बात यहां भी होने लगी, जिन अयतिहासिक स्थित्यों में यह यूरोप में 20-20 सदी में प्रभावशाली बना था, वे स्थित्यां भारत में नहीं थी, लेकिन विचार में इससे प्रभावित होन अस्वभाविक नहीं था, विशेश रूप से अग्ये धर्मवीर भारती जैसे कवियों के लिए, जिनकी कविता सहे 33 अतिरेकों से अपने को सुरक्षित रखना चाहती थी, समाजवादी विचारधारा, द्वित्ये विश्वयुद्ध के उपरांत, अस्तित्व वाद की अ का हुई, अग्ये साहित्य एवं व्यक्ती की सुरक्षा के प्रतिनिधी कवि हैं, उन्हें व्यक्ती वादी कवि कहा गया है, नदी के द्वीप, यह दीप अकेला आदि उनकी प्रतिनिधी कविताएं हैं, जो साहित्य की विशिष्टा की सुरक्षा और व्यक्ति स्वातंत्रिय का प्रतिपादन करती हैं। एक रूपता की अस्विक्रति अग्ये की कविताओं की टेक है। उनके बिम्ब भी प्रायह ऐसे होते हैं जहां एक रूपता को चीर कर कोई दूसरी वस्तु अकेली गतिशील होती है। अग्ये जहां अपने व्यक्तित्व को किसी दृष्य या विचार में तल्लीन कर लेते हैं, वहां वे उत्कृष्ट काव्य रचते हैं। उन्होंने प्रकृति पर अनेग उत्कृष्ट कविताएं लिखी हैं। नई कविता में सभी वादों से मुक्ति और लगु मानव के महत्व की प्रतिष्ठा की गई है। इस प्रवर्ति से यह अवश्य हुआ कि व्यक्ति की सामान्य मनहस्तितियों को अभिव्यक्त करने वाली कुछ ऐसी कविताएं लिखी गई जो सचमुच नई थी। नई कविता के कवि मध्य वर्गिय व्यक्ति के मन की जटिलताओं को अधिक अपनापे से प्रकट करते हैं। यद्यपी उन्हें समझने का उतना प्रयास नहीं करते। उन्हें सो साथ इस्वी के बाद अकविता का जो दौर आया उसमें अस्वीकृति का तेवर सीमा पर पहुँच गया। अकविता का आशय ऐसी काव्य प्रवर्ति से था जैसी कविता अब तक नहीं हुई है। इसके लिए उसके नाम में ही परंपरा को पूरी तरह नकारने का भाव था। वस्तुतह यह विवेक पक्ष की उपेक्षा करके विद्रोह या व्यवस्था विरोध की काव्य प्रवर्ति थी। अकविता के बाद एक बार फिर प्रगतिशील चेतना संपन्य युवा कवियों की कविताएं कविता की मुख्यधारा बनी। नई कविता की प्रवर्तियां नई कविता लगु मानव की कविता है। लगु मानव से आशय, दिशाहारा एवं विचारधारा से रहित उपेक्षित सामान्य मनुष्य से है। नई कविता अपने को राजनीति से दूर रखती है। वह समाजवादी और पूजीवादी दोनों शिवरों से समान दूरी रखती है। नई कविता लगु मानव के देनन दिन सामान्य अनुभवों की अभिव्यक्ति करने में विश्वास रखती है। मुक्ति बोध ने नई कविता शब्द का प्रयोग व्यापक का व्यधारा के अर्थ में किया है आधुनिक काल के अंतरगत स्वातंत्रियोत्तर युग में कविता साहित्य जगत के अंतरगत अभियाव सुन रहे थी ये कारिक्रम विशे संयोजन डौक्टर संध्या सिंग, डौक्टर चंद्रा सदायत एवं लालचन राम आलेक विश्वनात्रिपाठी, वाचनस्वर के चंदन और सुनिता चोहान कार्य कारी नर्माण प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्माण सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्माण एवं प्रसुती वंधना अरिमर्दन झाले के परतों प्रसुते तथार सुनिता नर्माण प्रसुती सिर्दन प्रसुत।